गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हमने करनी है एक्सरसाइज 8.1। हमारा फर्स्ट सम है फाइंड द पेरीमीटर। बेटा ये हमें पेरीमीटर दिया हुआ है रेक्टेंगल का, पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल 8 और 3 है। तो हमें पता है कि पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला क्या है। सबसे पहले हमने लिखना है perimeter of rectangle equal to और लेंथ प्लस ब्रेथ, और ये लेंथ दी हुई है और ये ब्रेथ दी हुई है। तो हमारे पास है, ये मैंने फार्मूला इसलिए पहले लिख लिया है क्योंकि हमारे पास टाइम जो है हमारी वीडियो लंबी ना बने, तो हम अच्छी तरह से समझ भी लें लेकिन वीडियो हमारी ज़्यादा लंबी ना बने, इसलिए हमने ये पहले मैंने लिख लिया है। तो ये हम अप्लाई करेंगे 2, तो हमें लेंथ कितनी दी हुई है, लेंथ जो है हमारी 8, ठीक है, 8 मीटर प्लस जो ब्रेथ है वो कितनी दी हुई है, 3 मीटर, ठीक है। इसके बाद हम इसको कर देंगे 2 मल्टीप्लाई 8 और 3 को हमने कर देना प्लस 8 और 3 इक्वल टू गया 11 हो गया। अब 11 को हमने 2 के 11 को 2 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा 22 आ जाएगा। इसका मतलब है कि जो हमारा, अ, इसका पेरीमीटर है वो कितना है, 22 सी एम मीटर है, ठीक है। ये हमारा आंसर आ गया। इसी तरह से हमने करना है पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर, जो सेकंड सम है हमारा, ये भी पेरीमीटर ही ढूंढना है, लेकिन ये क्या है, रेक्टेंगल है और ये हमारा स्क्वायर है। यहाँ पे फॉर्मूला हमारा अलग हो जाएगा। जैसे पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर का जो है फॉर्मूला वो क्या है, 4, ए, मल्टीप्लाई साइड्स, मतलब 4 को हमने साइड्स के साथ मल्टीप्लाई करना है। ये 4 है और साइड्स कौन सी है, 5 सी एम और 5 सी एम, यहाँ पे सारी 4 साइड्स हो जाएंगी 5 सी एम की। तो हमने अप्लाई करना है तो ऐसे 4 लिख के मल्टीप्लाई बाय 5 इक्वल टू हमारा कितना आ जाएगा, 4 टू का, अ, 5, अ, को करना है हमने 4 के साथ, तो 20 आ गया ना, हमारा 20 सी एम आ गया। यहाँ पे सेंटीमीटर है तो इसका मतलब यहाँ पे भी सेंटीमीटर ही है, ठीक है। ये हमारा आंसर आ गया, ठीक है बेटा जी। इसी तरह हमारा जो नेक्स्ट टू सम है, find the perimeter of rectangle those length and breadth are as following. अब हमने पेरीमीटर पता करना है और जो गिवन है हमारा क्या है, लेंथ और ब्रेथ। आगे हम इसका, ए, डिटेल करते हैं। ये हमने डिजिट लिखी हुई है, हम आगे इसकी डिटेल करते हैं। सबसे पहले हमने उसी तरह से फॉर्मूला अप्लाई कर लेना है। जैसे हमें पता है कि पेरीमीटर ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला क्या है, 2, अ, ब्रैकेट में है हमारी लेंथ और ब्रेथ। ये 2 और हमने 2 सी एम लिख दिया, इसकी लेंथ लिख दी और फिर ब्रेथ लिख दिया, फिर 2 मल्टीप्लाई 2 और ये 3 है तो कितने हो गए, 2 और प्लस 3 कितने हो गए, 5 हो गए ना। इसका मतलब है कि ये हम-, हमारा आ गया 2 5 का 10 सी एम।
ठीक है, ये हमारा आंसर आ गया। इसी तरह से हमने दूसरा कर लेना है। इसको हमने पेरीमीटर अब ट्वेल्व एम मीटर है और टेन मीटर है। उसी तरह से हम फिर हम फार्मूला अप्लाई करेंगे पेरीमीटर ऑफ ट्रायंगल टू और लेंथ और ब्रेथ। यहाँ पे टू लिख देना है और ये हमारा कितना आ जाएगा, यहाँ पे हम प्लस करेंगे टू में से जीरो प्लस की हमारा टू आ जाएगा और ये वन और वन टू आ जाएगा। ठीक है, तो हमने मल्टीप्लाई का साइन ज़रूर लगाना है। ठीक है, टू को करेंगे हम ट्वेंटी टू के साथ तो हमारा कितना आ जाएगा ट्वेंटी फोर्टी फोर। ठीक है, ये हमारा क्या आ गया, यहाँ पे एम है तो इसका मतलब यहाँ पे भी एम ही आना है, मीटर ही आना है। ये हमारा आंसर आ गया। इसी तरह से हमारा सी सम है, वो भी बहुत ही सिंपल उसी तरीके से हमने कर लेना है। सबसे पहले हम लिखेंगे पेरीमीटर ऑफ ट्रायंगल, फॉर्मूला हमने लिखा है टू मल्टीप्लाई लेंथ कितनी है हमारी five fifteen C M plus breadth कितनी है एट सी एम। ठीक है, सी एम एस, इसको पहले ब्रैकेट में रख लो, फिर टू मल्टीप्लाई इस दोनों को हमने क्या कर देना, प्लस कर देना है। फिफ्टीन और एट ट्वेंटी थ्री हो गया। ठीक है, ट्वेंटी थ्री। अब इसको हमने मल्टीप्लाई कर देना है, थ्री को करेंगे टू के साथ तो सिक्स आ जाएगा, टू को करेंगे टू के साथ तो फोर आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पे क्या करना है, हमने सी एम पता करना है तो इसका मतलब यहाँ पे हमने सी एम लिख देना है, ये हमारा आंसर आ जाएगा। इसी तरह से हमने जो नेक्स्ट करना है, हमने थर्ड अपना पार्ट करना है, find the perimeter of square whose side are whose side are is, कौन सी है साइड is कौन सी है गिवन, ये वाली साइड्स है। कहते हैं कि आपने एक स्क्वायर का पता करना है जिसकी साइड हमें फोर गिवन की हुई है। ठीक है, तो सबसे पहले हमने फार्मूला चेंज कर लेना है। साइड ऑफ स्क्वायर कितना है हमारे पास, फोर है, और फिर perimeter of square four multiply sides, मतलब ये फॉर्मूला है four multiply sides, four multiply sides कौन सी है, फोर है ना, तो हमारा कितना आएगा फोर फोर का सिक्सटीन सी एम आंसर आ जाएगा। ठीक है, इसी तरह से हमारा है एट। अब हमें पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर दिया हुआ है, क्योंकि साइड का तो हमें दिया है, साइड लिखने की ज़रूरत नहीं, जैसे यहाँ पे मैंने लिखा साइड ऑफ स्क्वायर, ये लिखने की ज़रूरत नहीं है, हमने बस ये लिख लेना है पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर, क्योंकि साइड तो दी हुई है। तो हमने क्या कर देना है फोर मल्टीप्लाई एट। ठीक है, अब हमने फोर को करना है, फोर को करेंगे मल्टीप्लाई तो कितना आएगा, फोर, फोर को करेंगे एट के साथ तो हमारा आ जाएगा थर्टी टू सी एम।
यहाँ पे सी एम है तो यहाँ पे भी सी एम लिखना है, ठीक है। इसी तरह से हमारा जो ई सम है, बी सी सम है वो करेंगे। जैसे टेन दिया है तो टेन साइड्स दी हुई है, मतलब साइड ऑफ स्क्वायर क्या है हमारे पास, टेन है, तो पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर उसका फार्मूला अप्लाई करेंगे, फोर का करेंगे मल्टीप्लाई टेन के साथ तो कितना आ जाएगा, फोर्टी आ जाएगा ना, फोर्टी सी एम आ जाएगा। इसी तरह से हमारा ये डी सम है, सेवेंटी टू दिया हुआ है, साइड ऑफ स्क्वायर कितना है, साइड जहाँ साइड ऑफ स्क्वायर हमारा सेवेंटी टू है और side of square perimeter of square का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, फोर को करेंगे हम थर्टी सेवेंटी टू के साथ, ठीक है। इसको किया हमने टू सेवेंटी टू को किया फोर के साथ तो हमारा आ जाएगा टू हंड्रेड एटी एट, हमारा कितना आ जाएगा two hundred eighty eight. C M पता करना है तो सी एम आ जाएगा, ठीक है बेटा, ये हमारा आंसर है। इसी तरह से हमारा नेक्स्ट सम है, इसी तरह हम अपना नेक्स्ट सम करेंगे। Find the sides, find the sides of square whose side is 48 cm। अब साइड्स ऑफ स्क्वायर करना है तो यहाँ पे फॉर्मूला हमारा चेंज हो जाएगा। साइड ऑफ स्क्वायर कितना है, perimeter of square by four, तो कितनी दी हुई है हमें फोर्टी, हम लिखेंगे पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर कितना है फोर्टी एट और हम करेंगे फोर के साथ डिवाइड, चाहे आप ऐसे कर लो चाहे ऐसे, ऐसे भी काट सकते हो, फोर वन का फोर और फोर टू का एट, ठीक है। ये कितना आ गया हमारे पास पेरीमीटर इसका कितना है ट्वेल्व। मैथ को भी हम साथ में ही खोल लेते हैं ताकि कोई कन्फ्यूजन ना हो, ठीक है। पेरीमीटर हमारा आ गया ट्वेल्व, ट्वेल्व सी एम, ठीक है बेटा। इसी तरह से हमारा है बी सम एट, यहाँ पे फॉर्मूला लिख लिया हम side of square perimeter of square by four. अब हमने एटी को लिख देना है, ठीक है। तो यहाँ पे फोर है, आप चाहे तो ऐसे डिवाइड भी कर सकते हो, जैसे एटी को किया हमने फोर के साथ, फोर यहाँ पे टू आ गया, ठीक है, फोर एट आ गया, ऊपर से हमने ज़ीरो ले लेनी है, ठीक है। तो ये ज़ीरो क्योंकि आगे कोई भी डिजिट नहीं है तो ये ज़ीरो यहाँ पे आ गई, फोर वन का फोर टू का ये वाला एट और ये ज़ीरो यहाँ पे ट्वेंटी आ गया, ठीक है। ट्वेंटी हमारा मीटर आंसर आ गया। इसी तरह से हमने अपना सी सम कर लेना है। सी सम का फॉर्मूला हमने पहले से लिख लिख दिया है, जैसे side of square perimeter of square by four. तो हमारा जो है कितना है पेरीमीटर कितना दिया हुआ है फोर ट्वेंटी फोर और ये फोर, ठीक है, इक्वल टू डाल के अब हमने इसको किसके साथ काट देना है, ट्वेंटी फोर को कटेंगे हम इसके साथ, तो हमारा कितना आ जाएगा आपको पता है कि फोर के फोर को कम हम सिक्स के साथ करेंगे तो हमारा आ जाएगा ट्वेंटी फोर कितना मीटर, ये हमारा आंसर आ गया। और हम आगे करेंगे अपना ये वाला सम, फिफ्थ सम। डिजिट हम अच्छी तरह से देख लेते हैं इसकी। The length and breadth of rectangle part park is 96 meter and 64 meter respectively. Find the length of wire which can fence it all round. कहते कि एक पार्क है तो उसकी जो लेंथ है वो है कि 96 मीटर है और जो इसकी ब्रेथ है वो क्या है 64 मीटर है। तो अब कहते हैं कि पार्क के चारों ओर हमने वायर लगानी है तो वो कितनी होएगी, ठीक है। तो सबसे पहले हमने रेक्टेंगल का पता करना है ना, तो इसका मतलब ये वाला फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। अब हमने करना है इसको 96 मीटर प्लस कितना फोर्टी सिक्सटी फोर मीटर, ठीक है। तो यहाँ पे टू मल्टीप्लाई ज़रूर लाना है। तो ये हमारा आ गया फोर और सिक्स टेन जीरो यहाँ पे, और ये हमारा आ गया सिक्सटीन, कितना आ गया हमारा वन हंड्रेड सिक्सटी आ गया, ठीक है। अब हमने वन हंड्रेड सिक्सटी को मल्टीप्लाई कर देना टू के साथ, वन हंड्रेड सिक्सटी को मल्टीप्लाई करेंगे टू के साथ, टू को किया जीरो के साथ तो जीरो आ गई, ठीक है। फिर टू को किया सिक्स के साथ ट्वेल्व, वन कैरी के लिए, टू वन का टू और ये वन वाला थ्री, ठीक है। ये हमारा आ गया थ्री हंड्रेड ट्वेंटी, जो है थ्री हंड्रेड ट्वेंटी मीटर जो है हमें लेंथ जो वायर चाहिए वो कितनी है थ्री हंड्रेड ट्वेंटी वायर, ठीक है। यहाँ ऐसे भी लिख सकते हो या फिर आप लिख सकते हो length of require wire is three hundred twenty, ये हमारा आंसर आ गया, ठीक है बेटा। इसी तरह से हमने कर देना है अपना सिक्स सम, पहले पेज सेट कर लें। The perimeter of triangle park is 84 metre, find it is breadth और if length is 24। अब हमने क्या करना है, सबसे पहले हमने क्या यहाँ से रिट्रैंगल का फॉर्मूला क्या है, ब्रीथ ऑफ रिट्रैंगल। सबसे पहले हमने लिखना है ब्रीथ ऑफ रिट्रैंगल कितना है, ये हमारा फार्मूला है। तो यहाँ पे हमने लिखना पेरीमीटर, पेरीमीटर बाय टू। अब जब बाय चांस अभी हमने क्या फाइंड करना, ब्रिथ करना, तो यहाँ पे ब्रिथ लिख देना है, ठीक है। अगर लेंथ पता करना है तो लेंथ लिख देनी है। तो अभी हमने, अब हमने करना है यहाँ पे ब्रिथ है ना, तो ब्रिथ देखनी है कि कितनी है, तो इक्वल टू बन के बना देंगे। तो इस पेरीमीटर कितना है हमारा, 84 है, 84, ठीक है। फिर आ जाएगा टू, अब हमने इसको काट देना टू के साथ, ठीक है। टू फोर का एट और टू टू का फोर, ये हमारा आ गया फोर्टी टू। अब माइनस कौन सी चीज़ करनी है, फोर्टी टू में माइनस क्या करेंगे, जो लेंथ दी हुई है फोर्टी टू में माइनस कर देंगे इसकी लेंथ ट्वेंटी फोर, तो हमारा कितना आ जाएगा, इक्वल टू एटीन मीटर। इसका मतलब है कि लेंथ जो है दी हुई है और जो हमारी ब्रिथ होएगी एटीन मीटर होएगी। ये हमारा आंसर आ गया। इसके बाद हमने करना अपना सेवन सम। तो सबसे पहले डिजिट देख लेते हैं। A player run around a square track of size 50 metre, how many round will be take to complete. कहते हैं कि एक प्लेयर जो है इतने स्क्वायर अपने ये जो ट्रैक है 50 मीटर में पूरा करता है और अगर उसने कितने राउंड में ये सारा कंप्लीट करेगा, ठीक है, ये कितने राउंड लगेगा कि how many round will be take it complete, कितने राउंड में ये करेगा। सबसे पहले करना है हमने साइड ऑफ स्क्वायर ट्रैक कितनी है, साइड ऑफ स्क्वायर ट्रैक कितना है हमारा है फिफ्टी, फिफ्टी एम, ठीक है। इसके बाद कहते हैं कि वन राउंड इक्वल टू हमारा हो गया perimeter of square, one round, one round, one round equal to हमारा हो जाएगा perimeter of square, perimeter of square, ठीक है। कितना हो गया पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर, कितना हमारा साइड होएगा ना, पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर कितना है equal to four by sides, ठीक है। अब ये हमने फार्मूला अप्लाई करना है, फोर करेंगे हम फोर और पैर कितना दिया साइड हमें फिफ्टी है ना, इसका मतलब है कि हम मल्टीप्लाई करेंगे तो टू हंड्रेड आ जाएगा हमारा, ठीक है। अब राउंड कितने हैं, राउंड कितना हमारा? टू थाउज़ेंड है ना, ये डिजिट मैंने कंप्लीट नहीं लिखी, टू थाउज़ेंड है बाय टू हंड्रेड। ये हमारा हो गया कट टेन के साथ। इसका मतलब है कि हमें कितने राउंड में कंप्लीट करेगा, टू टू थाउज़ेंड जो है राउंड वो कितने में करेगा, टेन। टेन अगर राउंड करेगा तो हमारा टू हंड टू थाउजेंड जो है दौड़ कंप्लीट हो जाएगी उसकी, ठीक है, टेन टेन राउंड सॉरी। ये हमारा आंसर आ गया। आगे है fill up, fill in the blanks. ये हमारा लेंथ, ये फॉर्म है perimeter of rectangle two multiply length और यहाँ पे ब्रेड्थ आनी है, ठीक है। इसके बाद हमारा है पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर फोर है ना, फोर मल्टीप्लाई साइड्स। और यहाँ पे perimeter of a close finger made of line segment is dash of length of it is all side. क्या करेंगे, सम ही करेंगे ना, प्लस कर देंगे सम। इस तरह डियर स्टूडेंट ये हमारी एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई। नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी अगली एक्सरसाइज करेंगे ताकि आप अच्छी तरह से एग्ज़ाम दे सको। फिर बाद में मैं इसको, इसके बाद मैं आपको जो पेपर का स्टाइल जैसे आना वो भी आपको ईजिली करवा दूँगी, ठीक है बेटा। आपने अच्छी तरह से प्रैक्टिस करनी है क्योंकि आपको एमसीक्यू ही आने वाले हैं और ये डिटेल आप जब एमसीक्यू आएंगे तो आपको देखना, लिख के बढ़ना है ना, लिखना पड़ेगा तभी तो आप शाम को टिक लगाओगे, ठीक है। इस तरह आपने अच्छी तरह से प्रैक्टिस करनी है। Take care.